रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार में बताएंगे कि क्या फाइदे और क्या नुक्सान है जामुन खाने के जबरदस्त फाइदे इम्म्यूनिटी भराने में हैं रामबान खून की कमी को पूरा करता है जामुन दातों और मसूर के लिए बड़ा फाइदे मंद जामुन जामुन तो आप सब ही ने खाया होगा पर इसके और गुनों के बारे में तो कुछ ही लोग जानते हैं जामुन गर्मियों में खाय जाने वाला एक स्वादिश्ट फल है ये मे और जून के मौसम में मिलता है जामुन अपने मीठे स्वाद के साथ साथ कई आउश्धियों गुनों से भरपूर है इसे ब्लैक प्लम या जावा प्लम के नाम से भी जाना जाता है जामुन खाने के अंगिनत फाइदे होते हैं ये पेट दर्ड, डाइबिटीस, गठिया, पेचस, पाचन, संबंधी कई अन्यसमस्याओं को ठी करने में भी मददकार है विटमिन सी और आइरन से भरपूर जामुन शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाता है शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ने से ऑक्सिजन के वहन की शमता बढ़ जाती है इससे शरीर में खून की कमी पूरी होती है और आप स्वस्त रहते हैं जामुन में मौजूद आइरन खून को शुद्ध करने में मदद करता है जामुन में फाइबर की भरपूर मात्रा होती है और इसमें कैलरी बहुत ही कम होती है इसमें विटमिन C, आइरन, फोस्फोरिस, मेगनेशियम और फ्लोरिक एसिड भी पाया जाता है इससे हमारे शरीर को स्वस्त रखने में मदद मिलती है इसकी सेवन से पेट लंबे समय तक भरा हुआ रहता है जिससे आपको बार-बार भूग का एसास नहीं होता है आपको बता दे कि इसके नियमित सेवन से बढ़ते हुए वजन को कम किया जा सकता है जामुन के सेवन से त्वचा फ्रेश बनी रहती है साथ ही जामुन में एस्ट्रिजिन्ट गुन होता है जो त्वचा को स्वस्त रखने में मददगार साबित हो सकता है इसके सेवन से त्वचा पर होने वाली कील मुहासों की समस्या कम हो जाती है अगर आपकी तवचा तेलिये है तो स्किन समस्याओं को दूर करके इसे साफ रखने में मदन मिलती है इसके और भी कई गुण हैं जिनसे हम स्वस्थ रह सकते हैं जामुन के नियमित सेवन से हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत रहता है जामुन में विटिमिन, मिनरल, आंटी ओक्सिडन्स होते हैं इससे इम्यून सिस्टम को मजबूत करके शरीर का स्टामना बरहाया जा सकता है वही जामुन मसूरों और दातों के लिए गुनकारी माना जाता है जामुन की पत्तियों में एंटी बैक्टिरियल गुन होते हैं इसका सेवन मसूरों से निकलने वाले खून को रोकने में और संक्रमन की फैनले से रोकता है आप चाहे तो जामुन की पत्तियों को सुखा कर टूथ पाउडर की रूप में इस्तमाल कर सकते हैं इसमें एस्ट्रिजन्ट गुन होते हैं इसके अलावा मूँ के छालों में जामुन की छाल के कारा का इस्तमाल करने से फाइदा मिलता है फिलहाल अगर आप किसी भी बिमारी से परिशान हैं तो पहले अपने डॉक्टर से सलाह ले फिर इसका इस्तमाल करें फिलहाल से हस्त जुड़े इस खास कड़ी में अभी के लिए इतना ही आगे हम आपको ऐसी ही तमाम जानकारियों के बारे में बताते रहेंगे तब तक के लिए देखते रहें प्राइम टीवी